डॉक्टर शलप बंसल, रेडियोलोजिस्ट जो 20 वर्षों से हेल्थ केर में एक सुप्रसिध नाम है, जिन्हें देश्व विदेश में क्रॉस सेक्शनल इमेजिंग करने का अनभव प्राप्त है। और अपने इसी अनभव और एक्सपटीज के साथ डॉक्टर बंसल लेकर आये हैं एक स्टेट अफ दियार्ट डाइग्नॉस्टिक सेंटर। पड़ों को मशीनों द्वारा उत्पन अत्यधिक शोर से होने वाले दिक्कतों जैसे क्लॉस्ट्रफोबिया वो एंग्जाइटी को ध्यान में रखते हुए। हमने एक हाइटेक ऑडियो विज्वल एमराई सिस्टम लगाया है। दिल्ली रोट के सरगंज में कल मैट्रो की लाइन क्रोस होने की वजहां से सड़क बैठ गई। पूरा दिन सड़क धसने की वजहां से ट्रैफिक जाम रहा, गनी मत रही कि इस हादसे से कोई जन्हानी नहीं हुई। तस्वीरों में आप देख सकते हैं धसी हुई सड़क और सड़क धसने की वजहां से जाम हुआ ट्रैफिक। हम आपको बताएंगे कैसे रातो रात धसी हुई सड़क पर फिर से चला ट्रैफिक। लेकिन उससे पहले देखें व्यापार संग के अध्यक्ष योगेश कुमार से मिली जानकारी। अब देखें नजारा आज का बता दें खोकली हुई इस सड़क में तीन ट्रक रोडी बजरपुर भरकर आईरन की हैवी प्लेट से इसको कवर कर दिया गया है। वीडियो में आप देख सकते हैं इस सड़क पर लगतार वहनों की आवाजाही जारी है लेकिन सड़क पर हैवी वहन जैसे की बस और ट्रक की आवाजाही अभी भी बैन है। आप देख सकते हैं सड़क का ये हिस्सा जिस पर आईरन प्लेट लगी हुई है। ये हिस्सा पुरी तरह से खोकला हो चुका था। इसको कड़े मशक्कत के बाद रोडी बजरपुर भरकर काम चलाओ ठीक किया गया है। बता दें अभी इस सड़क को सिर्फ टेंपरेडी ठ किया गया है। इसको पूरी तरह से पहले की तरह बनाने के लिए काम चारी है। अभी के लिए इतना ही हमारी वीडियो को जादा से लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।